Hello friends, good morning, welcome to Safalta Mantra. सुबह की क्लास में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की क्लास में आपको मिलने वाले हैं संस्कृत के चैप्टर वाइज क्लास का चैप्टर नंबर फाइव। इसके पहले आपको चार चैप्टर्स करा चुके हैं। और दोस्तों, जो लोग जूनियर की तैयारी कर रहे हैं, जूनियर में आपको सब्जेक्ट चूज करना है, भाषा के अंतर्गत आपको जो लोग संस्कृत लेने वाले हैं वो अभी से अपनी पूरी सटीक तैयारी में लग जाइए। आपकी हिंदी और संस्कृत की बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की चैप्टर्स की तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। हिंदी के हैंड रिटन नोट्स तैयार किए जा रहे हैं जिसमें आपके सभी चैप्टर्स को कवर किया जाएगा। संस्कृत के हम आपको चार चैप्टर्स देख चुके हैं, अगर आप लोगों ने ना देखे हो तो उनको लीजिएगा, लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज हमारा पांचवा चैप्टर है, चैप्टर का नाम है उपसर्ग। उपसर्ग टॉपिक छोटा सा टॉपिक है, कम से कम समय में हम लोग इसको कवर करेंगे। आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा और इसे अधिक से अधिक शेयर करिएगा। क्लास पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और शाम को होने वाली लाइव क्लास से जरूर जुड़िएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक उपसर्ग। तो दोस्तों, उपसर्ग को अगर परिभाषा के रूप में संस्कृत में पढ़ा जाए तो क्या कहा जाता? प्रादयः उपसर्गा क्रिया योगे, अर्थात क्रिया के योग में रहने वाले प्रा आदि को उपसर्ग कहते हैं। प्रादयः, प्रादयः का मतलब सीधे सीधे प्रा उपसर्ग से होता है। साथ ही साथ प्रादयः संस्कृत में उपसर्गों को कहा जाता है, यानी कि प्रा आदि शब्द क्या होते हैं, उपसर्ग के रूप में लिए जाते हैं। तो इसे हम शॉर्टकट में क्या लिख देते हैं, प्रादयः लिख देते हैं संस्कृत की भाषा में। तो इसका आप लोग हिंदी अर्थ समझ गए होंगे कि क्रिया के योग में रहने वाले प्रा आदि को हम क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। दूसरे शब्दों में अगर आपको बताया जाए तो उपसर्ग वे अव्यय पद हैं जो क्रिया आदि पदों के आगे या पूर्व में जोड़े जाते हैं। अव्यय पद में हमने आपको एक पॉइंट बताया था, उपसर्ग भी आते हैं। तो क्रिया आदि पदों के पहले यानी कि स्टार्टिंग में, उनके शुरू होने से पहले जो शब्द पूर्व में जोड़े जाते हैं उन्हें हम क्या कह देते हैं, उपसर्ग कह देते हैं। और उनके अर्थ को या तो बदल देते हैं या उनमें नवीनता या विशेषता ला देते हैं। यानी कि इनका और क्या कार्य होता है, तो या तो उपसर्ग लगाने से शब्द का अर्थ बदल जाएगा, और यदि अर्थ नहीं बदलेगा तो शब्द में या तो नवीनता आ जाएगी या कोई अन्य विशेषता आ जाएगी। ये कार्य किसका होता है, ये कार्य उपसर्ग का होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर क्या लिखा है, उपसर्ग का कोई स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। देखिए काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये उपसर्ग किस हिसाब से हुआ, इसका तो कोई शब्द कोई मतलब नहीं निकल रहा है। तो यहाँ पर आपको साफ-साफ दिया गया कि उपसर्ग का कोई भी स्वतंत्र अर्थ नहीं होता, यानी कि हम किसी भी वर्ण को उपसर्ग के रूप में यूज करते हैं तो उसमें हम ये चेक नहीं करेंगे कि ये आपका इसका कोई स्वतंत्र अर्थ निकल रहा है या नहीं निकल रहा। हमें सिर्फ ये चेक करना है कि, अ, उपसर्ग जोड़ने के बाद क्या शब्द बन रहा है, क्या उसमें परिवर्तन आ रहे हैं और क्या उसमें चे-, अ, नवीनता आ रही है या बोलने में वाक्य सही लग रहा है या नहीं। तो उपसर्ग क्या होता है, शब्दांश होते हैं, शब्दों का अंश होता है, छोटा सा हिस्सा होता है शब्द का।
ये धातु के साथ जुड़कर उसका अर्थ बलपूर्वक बदल देते हैं। उक्तम चा, ये आपकी संस्कृत की परिभाषा के रूप में दी गई है, देखिएगा जल्दी से। उपसर्गेण धात्वर्थे बलान बलाद्यंत्र नियते प्रहारा संहारः विहार विहार परिहारवत, यानी कि उपसर्ग जो होते हैं वे बलपूर्वक अर्थ बदल देते हैं किसका, किसी भी शब्द का। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको परिभाषा याद हो गई। ये आप लोग इसलिए याद कर सकते हैं, दिमाग में रखिएगा, कभी-कभी आपको ये पूरा वाक्य दे दिया जाएगा और इसमें पूछ दिया जाएगा ये किसके बारे में बात कही जा रही है। तो यहाँ पहले पॉइंट में ही दे दिया गया उपसर्गेण, यानी कि यहाँ पर बात कर रहे हैं हम लोग सीधे-सीधे उपसर्ग की, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट महत्वपूर्ण है, सभी उपसर्गों की गति संज्ञा होती है। सभी उपसर्गों की अगर गति पूछी जाएगी तो आपको क्या आंसर देना है, इनकी गति जो होती है संज्ञा होती है, याद रखिएगा। अब एक और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने है कि संस्कृत में आपसे उपसर्गों की संख्या पूछ दी जाती है कई बार और आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, गलत कराते हैं। तो आपको याद रखना संस्कृत में उपसर्गों की संख्या जो होती है बाईस होती है। बाईस उपसर्ग आपके संस्कृत के अंतर्गत आते हैं। बाकी उपसर्ग भी आपने अलग-अलग भाषाओं में देखे होंगे, लेकिन जब मूल उपसर्गों की बात की जाती है तो इनकी संख्या बाईस होती है। इसके अलावा हिंदी के उपसर्ग हो गए, उर्दू के हो गए, अन्य भाषाओं के उपसर्ग जाते हैं तब इनकी संख्या बढ़ जाती है। लेकिन मूल उपसर्ग जब भी आपसे पूछे जाएंगे आपको आंसर करना है बाईस उपसर्ग, याद रखिएगा। अगला पॉइंट इसी में दिया गया, सभी प्रादि क्रिया के योग में रहने पर, प्राद क्रिया के योग में रहने पर उपसर्ग कहलाते हैं। ठीक है, इसकी जो क्रिया होती है प्रादि के रूप में जाना जाता, तभी ऊपर भी हमने आपको क्या बताया था, प्रादह बताया था, तो इसका अर्थ उपसर्ग ही होता है। प्रा आदि जो क्रिया के योग में लगाए जाते हैं, क्रिया के पूर्व लगाए जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। परिभाषा जरूर समझ लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि एक या दो नंबर आपके उपसर्ग टॉपिक से जरूर आएंगे। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक होगा प्रत्यय, जो कि संस्कृत का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको ऐसे याद करा देंगे आप लोग कभी भी प्रत्यय टॉपिक को नहीं भूलेंगे। फिर से बता रहे सौ, सौ नंबर की आपकी पूरी भाषा जूनियर, अ, सुपर टेट में आने वाली, तो इस टॉपिक को या किसी भी टॉपिक को छोड़िएगा मत, अच्छे से देखते रहिएगा, समझते रहिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, धातु से पहले एक से ज़्यादा उपसर्ग भी हो सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ ये निश्चित नहीं है कि सिर्फ एक ही उपसर्ग लगेगा, उपसर्गों की संख्या बढ़ भी सकती है, एक से ज़्यादा भी उपसर्ग किसी धातु के पहले लगाए जा सकते हैं, याद रखिएगा। अगला पॉइंट, धातु और उपसर्ग के मध्य संधि कार्य नित्य रूप से होता है। यानी कि धातु और उपसर्ग में कई बार आपने देखा होगा कि उससे वाक्य में या शब्द के बीच में चेंज आ जाता है तो आपने संधि अगर पढ़ी होगी तो वही चेंज यहाँ पर भी आ जाता है, यानी कि संधि वाला परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिलता है। उपसर्ग और धातु जो हम लोग जोड़ते हैं तो उसके मध्य संधि कार्य होता है जो नित्य रूप से होता है। संधि की तरह ही इसमें रूल लगाए जाते हैं, उनके अकॉर्डिंग ही इसमें परिवर्तन देखने को मिलते हैं, उसके अनुसार ही बदल जाते हैं वाक्य। अब चलिए आपको उपसर्ग, उनके सामान्य अर्थ और उदाहरण बताते हैं, यहाँ से आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। फिर एक दो बहुत ईजी कुछ क्वेश्चंस हैं उनको कवर करेंगे और क्लास को एंड कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर पहला उपसर्ग है प्रा उपसर्ग। हम लोग अपनी शुरुआत प्रा उपसर्ग से ही करेंगे। प्रा का अर्थ मुख्य रूप से आता है प्रकृष्ट या फिर अधिक के लिए, ठीक है। तो प्रा प्लस नम, नम लगा था तो प्रणमति हो गया, इससे ना जो था वो णा में परिवर्तित हो गया। ये क्यों परिवर्तित हुआ? ये आपके संधि की वजह से परिवर्तित हुआ। यही आपको ऊपर अभी बताया गया था कि इस नित्य रूप से इसमें क्या होता है, संधि कार्य होता है, तभी किसी उपसर्ग और धातु को जोड़ा जाता है। अगला हमारा आता है परा। परा का मतलब क्या होता है? निषेध हो गया है, विरोध हो गया या विपरीत के रूप में हम परा को रखते हैं। अब इससे परा प्लस जी, पराजयते, ठीक है, ये इससे शब्द बन गया। जी हमारी धातु थी, जी से क्या बन गया, जयते शब्द बन गया और परा उपसर्ग आगे लगा दिया। अगला हमारा पॉइंट है अप, ठीक है। अप का मतलब क्या होता है, कम हो गया, न्यूनता हो गया या फिर हीनता हो गया। तो अप में ह्रा ही इस प्रकार से लगा दिया जब हमने, तो अपहरित बन गया हमारा सब, अपहरति, ठीक है, ये शब्द हमारा अप उपसर्ग लगाने से बन गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सम उपसर्ग, ये महत्वपूर्ण है, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सम उपसर्ग से एक दो क्वेश्चन आपके जरूर बन जाते हैं। सम का अर्थ सुष्ठु, अच्छा या फिर उचित के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। और कोई भी पद आपको दिया जाए, संस्कृत आ जाए, यहाँ तो अभी हम मेनली बात कर रहे हैं वो क्रिया पदों की बात कर रहे हैं, इसके अलावा भी आपको देखने को मिलते हैं जो पद संस्कृत हो गया, संकल्प हो गया और इस प्रकार के अन्य पद होते हैं। सम उपसर्ग यूपी टेट में कम से कम पांच बार पूछा जा चुका है, संस्कृत और हिंदी दोनों में, तो इसलिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है, ये पूछा जा सकता है। तो सम प्लस पठ धातु हो गई तो सम पठित हमारा क्या बन गया, शब्द बन गया, याद रखिएगा। चलिए अगला है हमारा अनु। अनु उपसर्ग लगाएंगे, अनु का अर्थ होता है पीछे या फिर अनुगमन, ठीक है। अनु प्लस गम से बन गया हमारा अनुगच्छति, ये हमारा क्या बन गया, अनु उपसर्ग लगाने से शब्द जो था हमारा क्रिया रूप के बाद वो बन करके सामने हो गया। अगला आपका है अब, तो अब के रूप में हम या फिर समझना, अब कहाँ पर लगे तो अवगच्छति बन गया हमारा शब्द। अगला निर, निस और निर, इन दोनों को ही हम एक रूप में प्रयोग करते हैं, मनाही या फिर निषेध के लिए हम इनका प्रयोग करते हैं। अभी आपको।
को मिलेगा। और मेन चीज़ यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखनी है, हम सिर्फ आपको क्रिया रूप के आधार पर यहाँ पर सभी उपसर्ग बता रहे हैं, हम इनको अपने संज्ञा रूपों में अन्य शब्दों में भी प्रयोग कर सकते हैं, तो आप लोग ये मत सोचिएगा उसमें हम इनका प्रयोग नहीं कर सकते हैं। निर प्लस गच्छति क्या हो गया, निर्गच्छति हो गया। राजु था कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। यहाँ हलंत लगा हुआ है, इसको आप लोगों को दिमाग में जरूर रखना क्योंकि हलंत से बहुत सी चीज़ें बदल जाती हैं। अगला हमारा दुस या फिर दुर, ये भी आपका ठीक ऊपर की तरह है, लेकिन दुर या दुस का प्रयोग किस लिए करते हैं, कठिनाई के लिए करते हैं, कोई दुष्कर कार्य हो या कठिन कार्य हो उसके लिए करते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, दुर प्लस आचरित दुराचरित हो गया, ठीक है। इसके अलावा दुर्लभ हो गया, दुर्गम हो गया, ये शब्दों के रूप में जब हम प्रयोग करते हैं तब याद रखते हैं। अगला हमारा वी, वी उपसर्ग से क्या बनता, विशिष्ट हो गया, विभिन्न और रहित, ये आपके इसके अर्थ हैं। और वी प्लस जयते तो क्या विजयते, ये हमारा क्या बन गया, शब्द बन गया। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कि आपको विशेषता नजर आ रही होगी। तो हमने क्या बताया था, नवीनता होगी या बिल्कुल चेंज हो, हो जाएगा या फिर उसमें कोई विशेषता नजर आने लगेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आंग, इससे क्या बन जाएगा हमारा, विपरीत या फिर सीमा के लिए प्रयोग करते हैं। और आगच्छति हमारा शब्द बन गया गम धातु में लगाने से। अगला हमारा नी, नी का प्रयोग नीचे या निषेध के लिए किया जाता है और नी प्लस तो इससे हमारा निषेधयति शब्द बन गया, ठीक है, सेध में नी लगा दिया, निषेधयति शब्द बन गया। अगला हमारा अधि उपसर्ग है। अधि का प्रयोग अधिक के लिए, प्रधानता के लिए या फिर समानता के लिए करते हैं। तो इसमें भी हमने गम धातु का उदाहरण आपको दिया है और अधिगच्छति शब्द आपके सामने बन करके आ गया, याद रखिएगा। अगला हमारा अपि, अपि उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है छिपाने या फिर ढकने के लिए, तो अपि प्लस ढा लगा देते हैं तो आता है हमारा शब्द, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन अति, अति आपका उपसर्ग है, अति का प्रयोग के लिए करते हैं, अतिशय या फिर उत्कर्ष के लिए करते हैं। तो अतिशेते, तो हमारा अतिशेते ये आपका शब्द बन करके सामने आ गया। अगला सु है, सु प्लस शोभते तो सुशोभते, सु का अर्थ सभी हो गया, ये मुख्य रूप से अच्छे या फिर लिए प्रयोग में लाए जाते। अगला हमारा उद, उद का प्रयोग क्या करते हैं, उद होता है ऊपर के लिए या ऊंचाई के लिए, तो उद प्लस तिष्ठति, तिष्ठ धातु है यहाँ पर, उत्तिष्ठति शब्द आपके सामने आ गया। अगला आपका उन्नीसवां उपसर्ग जो दिया गया अध, अभी दिया गया। अभी का अर्थ क्या होता है, समीप, समक्ष या फिर सामने, और इसमें गम धातु लगा देते हैं तो शब्द आपका आ जाता है अभिगच्छति, ठीक है दोस्तों। अगला हमारा प्रति है, प्रति उपसर्ग का प्रयोग जो हम लोग प्रयोग में लिया जाता है या प्रत्येक के लिए लिया जाता है, तो प्रत्येक इससे शब्द बन जाता है, सॉरी विपरीत या फिर अलग-अलग के लिए प्रयोग करते हैं। तो प्रतिभासती, प्रतिभासते इससे शब्द आपके सामने आ जाता, प्रत्येक हो गया और प्रतिदिन हो गया, इनमें भी हमने प्रति उपसर्ग का प्रयोग किया है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
21 पर, तो परि उपसर्ग में क्या हो जाएगा, चारों ओर या फिर पास पास, तो परि प्लस चरति, परिचरति शब्द बन करके बिल्कुल सामने आ गया आप लोगों के। इसका 22 में आपके सामने है उप करते हैं समीप यार छोटे के लिए, तो उपगच्छति गम धातु का यहाँ पर आपको ज़्यादा प्रयोग देखने को मिला है। इनका हम एक बहुत ही अच्छा आपको बड़ा प्रैक्टिस सेट करा देंगे, तब आपको ये सभी चीज़ें और अच्छे ढंग से क्लियर हो जाएंगी। ये आपके 22 उपसर्ग जो मेनली थे वो कंप्लीट करा दिए, बाकी उपसर्ग आपको हिंदी में देखने को मिलेंगे, हिंदी की चैप्टर वाइज क्लासेस में देखने को मिलेंगे। उसके भी हम हैंड रिटन नोट्स तैयार करा रहे हैं जिसमें आपके सभी व्याकरण के टॉपिक होंगे, सब कुछ कवर कराएंगे। अब आपको 100 नंबर की तैयारी करनी है जूनियर के लिए, तो ये सब कुछ आपको दिमाग में बैठा कर ही अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है कि कोई भी टॉपिक, कोई भी छोटा से छोटा टॉपिक भी आपका मिस ना हो जाए, क्योंकि एक टॉपिक आपको 2 नंबर 3 नंबर दिला सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ क्वेश्चंस की ओर। तो पहला क्वेश्चन है, है क्रिया में आ उपसर्ग लगाने से क्या बनेगा। क्रिया पर आधारित ही है, तो यहाँ पर आपको जब ये क्रिया दी गई है, ऊपर आपका आया था हरति शब्द बन गया था इससे, और उपसर्ग हमारे पास क्या है, आ है, तो शब्द हमारा सीधे सीधे आ हरति बन जाएगा। ए नंबर ऑप्शन हम लोग बिल्कुल क्लियर कर देंगे। चलिए सेकंड नंबर क्वेश्चन है, तुरंत आंसर देते रहिएगा, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। अगला क्वेश्चन है, पराभवती शब्द में धातु और उपसर्ग को अलग अलग करना है, तो धातु बतानी उपसर्ग बताना है। सीधे सीधे आपको दिख रहा है कि परा लगा हुआ है, यानी कि परा यहाँ पर क्या है, उपसर्ग का कार्य कर रहा है। तो और धातु हमारी कौन सी है, भू धातु है, यानी ए नंबर ऑप्शन में आपको भू धातु और परा उपसर्ग दिया गया है, यही वाला ऑप्शन हम लोग टिक कर देंगे, करेक्ट हो जाएगा। अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, अपनयति शब्द में जुड़ा उपसर्ग कौन सा है। अपनयति शब्द में आपको बताना है कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है, तो अप उपसर्ग यहाँ पर जुड़ा हुआ, नयति हमारी धातु है, नी धातु है, नयति शब्द बना है जिससे, और यहाँ पर आपका अप उपसर्ग लगा हुआ है। अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, अपकरोति शब्द में कौन सा उपसर्ग है। यहाँ पर भी आपको पता लग रहा होगा अप उपसर्ग लगा हुआ है, बी नंबर ऑप्शन सीधे सीधे टिक मार दिया जाएगा। अगला फाइव नंबर क्वेश्चन है, निश्चलः अतिपदे पदे उपसर्गे, इसमें आपको बताना इस पद में कौन सा उपसर्ग है। निश्चला में तो हमने आपको निस उपसर्ग बताया था जो कि सी नंबर ऑप्शन के रूप में लिखा गया है, यही वाला ऑप्शन हम लोग यहाँ पर टिक कर देंगे जो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है सिक्स नंबर क्वेश्चन, सुव्यवस्थित में कौन सा उपसर्ग है। सुव्यवस्थित में तो व्यवस्थित और इसमें उपसर्ग आपका सु लगा हुआ है, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये बात दिमाग में बिठा लीजिएगा, प्रत्यय शब्द के अंत में लगते हैं, उपसर्ग शब्द के पहले लगते हैं। काफ़ी लोग इसी में ही कंफ्यूज हो जाते हैं, बिल्कुल वो यही भूल जाते हैं कि उपसर्ग पहले लगेगा या बाद में लगेगा। और अब आपको ऐसे पद और देखने को मिलता है जिनमें आपको आगे उपसर्ग भी लगा दिखेगा, अंत में प्रत्यय भी लगा मिलेगा, और ऑप्शंस में भी आपको दोनों चीज़ें दी होंगी, तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया है तो आपका एक नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, अभ्यागत में कौन सा उपसर्ग है? अभ्यागत में आपका सीधे सीधे अभि प्लस आगत इससे बना है तो अभि उपसर्ग हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एट्थ नंबर क्वेश्चन है, संघार में कौन सा उपसर्ग है? ये देखिए उपसर्ग हमने आपको बताया था और कहा था बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो यहाँ संग इस प्रकार से नहीं, ये वाला सही माना जाएगा, बिल्कुल बी नंबर ऑप्शन सम उपसर्ग हो जाएगा। ठीक है, कहीं कहीं सन भी देखने को मिलता है, सन गलत हो जाएगा, माँ हलंत वाला लगा हुआ मिले वो आपका बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन आपके सामने, उन्नयन में कौन सा उपसर्ग है? तो उत प्लस नयन उन्नयन बन जाएगा, उत उपसर्ग है, सी नंबर ऑप्शन पर हम लोग टिक कर देंगे। चलिए अगला और अंतिम क्वेश्चन आपके सामने है जिसका आंसर है यहाँ पर बताएंगे, निरोग में कौन सा उपसर्ग दिया गया है? तो दोस्तों ये थोड़ा सा आपका कंफ्यूजिंग है, या नी प्लस रोग होता है तो नी उपसर्ग लगा हुआ है और कहीं कहीं निर देखने को मिलता है, जो कि इस वजह से नी ज़्यादा सही माना जाता। नी आपको आज जो हमने उपसर्ग पढ़ाए उनमें देखने को भी नहीं मिलता है, इस वजह से ये आप लोगों को आगे की जब क्लास क्लियर करेंगे तब इसके बारे में आपको इन्फॉर्म कर देंगे, बिल्कुल क्लियर कर देंगे। अब एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, प्रादयः कति, प्रादय कितने होते हैं? प्रादय अगर आप लोगों को मालूम होगा तो आप लोग आसानी से आंसर कर सकते हैं। अधिक से अधिक संख्या में आंसर करिएगा। क्लास पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसी ही धमाकेदार क्लासेस को देखते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में शाम को साढ़े छः बजे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, सुपर टेट प्राइमरी का कोर्स आपको हमारी मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा। Safalta mantra मोबाइल ऐप है, आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं और वहां पर कोर्स को ले सकते हैं। S M one fifty coupon code को यूज़ करिएगा तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों को बता दें कि संडे को यानी कि कल आप लोगों की दो घंटे की मैराथन क्लास लाने वाले हैं, जिसमें आपके जूनियर के पचास नंबर कवर किए जाएंगे। क्लास की टाइमिंग कल की आज शाम की लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे, तो आप लोग जरूर आइएगा और जुड़े रहिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, क्लासेस को देखते रहिए।